कि यह आमके बोझाओ तो प्रोजेक्टाइल मोशन है हाँ केन यू सी दा एवैलेबिलिटी एव दिज रिकोर्ड कंडिशन दफ आपएस इन प्रोजेक्टाइल मोशन अफा पार्टिकल देखी के बोलत बरे प्रोजेक्टाइल मुषन ता बोजो तो कुन्टा के प्रोजेक्टाइल मुषन बोलची? है? कुन्टा के? एज आईपी एले बैट्रन कुल्लो ठांगाच्चे? बॉल्टा? प्रोजेक्टाइल मुषन? को already यह वह थoqueो तुम्ही पोड़े किसे भी प्रोजेक्टाल हो ठीह देखते गाच एडिए लिगने इते हो मेरे चे है बॉल्ट वेप र beautiful मेरे चे जानती प्रोजेक्ट थक देप रिखेहकंद हो मजलत हो आपकोड़ मनमैं सुंगह एक भाद बार कोरे कुड़ी ओबरे मैज दिखते हैं एक प्रोजेक्टी ले क्यालकुलिशन कर दो कोच, कोच दो प्रोजेक्टी ले फिजिक्स हे लोग देख लो कुण लोक में बॉल्टा चॉय होलो, संगी संगी खातापिन नी छुटलो मठे बुल्टा की यह तो एंगली मेरीशी सीनों इखेने गेची ठीक, इटक आरी तो एंगल बाढ़ी मात्तो होगा बैचन खेटे मार्चे दीलो रेग यह कोच की तुला चार तो काताच चे प्रोजेक्टाइल मोशन कीको रे ओखने अपलाई कर वे यह तो शॉकोले पाराऊची ताली बुझबो जे हैं प्रोजेक्टाइल कॉंसेप्ट धड़द धड़द मात्ता है धुगवे देखी बॉल्लाँ जे प्रोजेक्टाइल मोशन इस अल्सों अमोशन पार्टिकल फॉल्लिंग दपात अफ कर्ब तर्मने उखने उनिश्चे रकोमी एक्सलेरेशन आर वेलोस्टी रमोद देई थीटा वे पड़द आरोएच्छे तबी तो हचे पात्टा तले सेखने कीको रे कोंटा वेलोस्टी कोंटा एक्सलेरेशन कीको रे तरह एक अंडि बॉल्टा आशे बॉल्टा उड़ेकल ले ना देखी तुम देख रहा है आई पी एल बुल तो बुलो पुलो अबरी वाइफाइ कोले ना आमार राग लेजे पोरिश्कार कोरे बुलता वे के वाई एक्स हो तो आमार तो मारी इच्छे रोपर आमें एटा के वाई धुल्ल मोटके एक्स दोलला आम ओखाने बॉल्टा हीजे उड़ेयाँ ऐखे ओखाने फेलासेटी आर एक्सलेरेसन ग्राविटी ता होलो एक्सलेरेसन आर जे जङ पोल्टा बैटते के बने हीट वाई बेरोलो जे अडिरेक्षन ता होलो तार इनिशेल फेलासेटी अंचु कारों टाखुजे बर कुर्ता वेत, what is the reason for particle to follow the path of curve? तलामी की बुल्लम जे reason for particle to follow the path of curve means the moment when curve motion begins. The moment when curve motion begins, the presence of velocity and acceleration should be appearing at an angle either at acute or obtuse between them. ताले ये प्रोजेक्टाइल मोशन जे अमरा पोडबो, प्रोजेक्टाइल मोशन, प्रोजेक्टाइल मोशन मने होलो when we discuss the curve motion under the gravity effect, तर मने in vertical plane, वर्टिकल प्लेने जोकुन कार्ब मोशन टके discuss कोरी, तोकुन टके प्रोजेक्टाइल मोशन बोलें, ठीका छे? क्लेर है, विद्यान, समझ में आरा है सब, बीच-बीच में थोड़ा चल रहा है, है, हमार भांगला भासा, है, समझ में आरा है, हाँ बढ़िया है, तो, तो सवाल ये है, कि ये हमारा भर्टिकल, भर्टिकल लाइन को, य एक्सिस से मैं भर्टिकल को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है? अर एक्सिस से मैं होर्टिकल को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है? तो, गर्टिकल को कि ये चर्टिकल कि ये हैवार भर्टिकला ये के सकत Über Σबिक्शे भर्टिकल लेकला, पर रहा है, था जा है, कर रेक्सिस के ये एक्सिस नभंवारी है। weight of the particle must be appearing downward तरमोद्दे acceleration due to gravity this is the acceleration due to gravity G एकने जी argument A बोल चिला it will play the role of A तो अब देखो यहां geometrically अगर हमें इसको theta चुकि हमारा horizontal line reference है तो ultimately यह 90 degree है horizontal और यह G के बीच में तो altogether V और G G यहां A है तो जो starting velocity और acceleration के बीच में obtuse angle है की नहीं 90 plus theta का angle वहां मैंने पूरा को ऐसे theta दिखाया था तो ultimately वो सिर्फ theta लिखे या theta plus 90 लिखे overall angle is obtuse समझ में आया की नहीं आया तो एकदम starting instant at t equal to 0 में it is giving us the sufficient reasoning it is giving us the sufficient reasoning to discuss it as a curve motion यानी पता चला की not only cricket ball anything thrown in presence of gravity any particle whose mass is measurable such that g is countable on it whenever you throw it with some velocity making any angle with horizontal that means obviously it will appear at a obtuse angle with its acceleration due to gravity हाँ या ना ठीक है यानी कि वहीं ये तूरंत note down करा दिया कि अब मेरे बारे में पढ़ो मैं car path follow करने वाला हूँ समझ प्यारा की नहीं अब मेरे बारे में पढ़ो मैं car path follow करने वाला हूँ अब देखो मेरा वो argument पर वापस आ जाओ इसको आगे discuss करने का तरीका मैंने क्या बताया आइदर एको resolve करो या भी को उसमें मैंने किस पर जोर दिया भी को resolve करो एको disturb ना करो तो यहाँ वही काम करेंगे देखो यहाँ क्या करेंगे जो starting velocity है उसको resolve करेंगे as per convenience और हाँ एक बात है यहाँ जैसे मैंने दिखाया था कि वी को resolve करके एक लाइन पे लाओ कहा था ना क्यूंकि वी और एक बीच में यह geometrical angle मैंने acute लिया था और हमेशा याद रखो कभी भी किसी भी vector को जब resolve करते हैं तो उसका जो दोनो resolve component है वो original vector के साथ यानि कि जिसको तोड़ रहे हैं उसके साथ दोनो component का complementary angle होता है कैसे angle होता है complementary angle है ना कभी भी एक vector को अपने से दूसरे direction पे नहीं लिख सकते हैं जिसका angular presence more than 90 है समझ रहे हो कि नहीं इसका मतलब यह हुआ कि यहाँ जो initial velocity है इसको resolve करके मैं नीचे नहीं ला सकता हूँ क्यों क्योंकि यह more than 90 degree more than 90 में किसी component को नहीं लिखा जा सकता है तो यहाँ क्या करेंगे u को resolve करेंगे in two components like this ux and uy तो uy जो g के line पे नहीं direction में नहीं आया लेकिन उसी line पर तो आ गया न cancel नहीं करेंगा हाँ यह एक पकड़ाया यह एक point पकड़ाया देखो error कहाँ पकड़ सकते है कई बार देता है कि two vectors of same unit समझो same unit but different measurable standard are opposite in opposite to each other their resultant value zero गलत दो vector different in magnitude same in magnitude but different unit of measurement यानि कि दो अलग physical quantity है direct physical quantity ना लिखे किया करें गुमाद या language two vectors having same magnitude but having different units of measurement यानि कि दो अलग physical quantity यानि velocity और acceleration same in magnitude भी होगा तो opposite direction पे वो एक दूसरे को cancel out नहीं कर सकता है cancel out identical vector से ही होता है force force को balance करेगा velocity velocity को balance करेगा acceleration acceleration को balance करेगा velocity और acceleration दूसरे को balance नहीं करेगा clear है influence करेगा balance नहीं कर पाएगा influence करना और balance कर देना अलग बात है influence करने का मतलब क्या है effect camera की भाव पुड़बो यह बात को बोलो मैंने कहा कि though different physical quantity opposite in direction having same magnitude one can influence the other कहने का मतलब है एक के वज़े से दुसरा का magnitudical change होगा यानि की यह u और g के जो u i और g ध्यान से सुनो बात को यह जो u i और g है opposite है g के वज़े से u i का magnitudical change होगा nullify नहीं हो सकता है एक आएक got my point बढ़िया तो हुआ क्या t equal to 0 में सबसे पहला पहचान हुआ कि velocity इधर g नीचे they are appearing obtuse to each other sufficient reason to follow the path अब हमको तू रनती है देखते साथ यह concept है किसी भी सवाल को approach करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि question का जो language है उसका initial point से velocity और acceleration का जो given directional information है उसी से तै कर लो कि आगे का path इसका straight line होगा या car होगा उसे साब से mathematical लिए आगे बढ़ो तो क्या हुआ कि u को resolve कर दिये ux और ui में अब काम क्या हुआ देखो ux is it influenced by acceleration diagram देखो ना ux के साथ g का 90 degree है अभी मैंने कुछ minute पहले कहा कि कोई भी acceleration अपने से 90 degree direction में उसका effect ठंठन को पाल कुछ नहीं है है ना तो g का effect horizontal पे कुछ नहीं है 0 तो अगर acceleration का effect horizontal पे 0 है तो यानि कि कहने का मतलब ux will remain constant जब तक ये particle gravity effect में रहेगा तब तक उसका horizontal velocity constant रहना चाहिए got my point अब रहा सवाल initial ui velocity it is definitely getting affected by g opposite है यानि कि as a function of time ui बढ़ना चाहिए या घटना चाहिए acceleration appearing opposite to velocity उसको oppose करेगा ना favor कैसे करेगा भई favor तो वो होता है कि जिस direction में motion है उसी direction में धक्का लगाया opposite है तो यानि कि ui का value g के वज़े से समय के साथ साथ बदल रहा है अब देखो simple सा logic आउट तो देखो curve का पहचान कैसे होगा कुछ दो-तीन instant का successive instant का drawing देखो पहले इसको समझो एकदम सुरू में ये ux ये ui ठीक है ना मैंने कहा कि ux constant रहेगा लेकिन ui घटेगा बढ़िया तो उसी में मैं अब एक दूसरा color यूज करने लगा और दूसरा color लेके अगला instant के लिए लिए लिखा ux still same but ui छोटा decrease हुआ क्यों क्योंकि ये तो जो पहला वाला है या इसको अलग से यहां draw कर लेते हैं तब तुमको बेटर समझ में आएगा ux still same in value but ui छोटा हुआ थोड़ा ये t equal to 0 का बात है ये मानलो t equal to 1 second का बात है 1 second time में ui 2 second में still ux उतना ही same in value but ui छोटा हुआ हो रहा है छोटा हाँ या ना अब देखो तो थोड़ा ध्यान से अगर शुरुवाल बात ये था तो this was u 1 second में बात यहां पहुँचा तो this is u at 1 second 2 second बात अगर ये दोनो component है तो ये अब ध्यान से देखो ये starting initial velocity ये कुछ देर के बाद ये कुछ और समय के बाद तो क्या indication आ रहा है ये अगर हमारा theta 1 ये theta 2 ये theta 3 theta क्या increase हो रहा है या decrease हो रहा है horizontal के साथ क्या indicate कर रहा है particle का motion ऐसे हो रहा है कि उसका horizontal के साथ angle यानी की समझ में आया बाद क्या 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 रहा है